हेलो नमस्कार दोस्तों मैं विरूफ फोटो कार से स्वागत है आपका आज के हमारे इस वीडियो में दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए सेलिश्टरॉन का आश्ट्रमस्टर नाइन टी एक्यू टलिस्कोब तो आप देख सकते हैं में बॉक्स हमें निकाल के रख द बिलती है ठीक है दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसकी अन्वाप्सिंग आप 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 है आप आप के विल बॉक 파 कही आप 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 ठीके दोस्तो 90 EQ बॉक्स के अंदर ये सारी अक्सेसरी आती हैं एक आता है 90 mm का ट्यूब एक आता है एक टूरियर माउंट दो स्लो मोशन नोग एक काउंटर वेट रॉट एक ये माउंट को अर्जेश्ट करने के लिए इस्क्रू एक डागनल रेट डॉट फाइंडर स्कोग दो आईपीस 20 mm एंट 10 mm ये दो इसके बॉक्स आते हैं दो काउंटर वेट रॉट और एक आती है इसके अंदर एक्सेसरी ट्रें ये सारा इस बॉक्स के अंदर आता है और क्यूक लिए अब हम इसको सेट अप करके आपको दिखाते हैं है इसके आती हैं झाते हैं यह सेटप है फास्ट मोवी आपने देख लिया मैं एक वाद डिटेल में समझा जाता हूं सबसे पहले हमारा ट्राइपॉड इसके तिनों लेक खोलने के वाद इसके ऊपर एकसेसरी ट्रे लगाना है इससे ट्राइपॉड भी बैलन्स बन जाता है और जो आपकी एकसेसरी जा आपकी अगरेर वह उसके ऊपर कर सकते हैं उसके बाद में लगाना है एक्टूरर्यल माउंट ट्राइप पीछोप इसको आप यहां पर लगा लें के लगाने के वाद फिर हमें लगाना बता है अपना टागनल के आगे पिछे दोरिक्स टे-ससे के लिए न हमël है Ju नहीं नहीं अब आप तो जो भी स्तवाड ज़ cay शोंड इ Felix आ पर अंदर पैश्ट एज है कि उस futur क्या रहेगा आपको ऑब्जेक्ट चल्दी मिल जाएगा और अगर आप छोटा इपी लगाएंगे तो वो जुमिंग पावर ज्यादा कवर करेगा तो एरिया कम कवर करेगा आपको ढूंडे में थोड़ी मुश्किल हो सकती है ठीके दोस्तों यह लगाने के बाद अगर आप बिगनर है तो सबसे पहले इस्ट्रेलिस्टोप को यूज करें डे में और डे में कोई भी नियर्वाइका एक ऑब्जेक्ट को आप ढूंडें ऑब्जेक्ट ढूंडें के बाद आपको आई पीस में वो आपजेक्ट देख जाएगा दिखने के बाद आपको रैड डॉट क को आइप अधिस के साथ इसका जो रएड डॉट है वो उसी अब्जेक्ट के सेंटर में रहना चाहिए जो आई-पीस में दिख रहा है अगा विद्ध सेंटर में नहीं है तो फंड़ बें दो बटन दे रखें एक यह बटन दे रखा है एक यहाँ पर बटन दे रखा है इन इस क्रू से जो रेड डॉट है वो लेफ्ट राइट एंड अप डाउन पोजिशन चेंज करता है तो आपको उस रेड डॉट को इस आइपीस में जो दीख रहा है और उसकी सेंटर में लाके मैच कर देना है दोनों जब मैच हो जाएंगे तो आपको रात में बहुत ही हैल्प लेगी सिंपल सा आपको अपने रेड डॉट में देखना है और नाइट में किसी भी आपजक्ट के उपर ले जाके अगर आप रेड डॉट छोड़ देंगे तो 90 परशेंट आपका अलाइन ह ठीक है इसी परिकार से और यह है इसका फोक्सिंग और जैसा कि मैं आपको एक बार दुबारा बता देता हूं इसका जो अपर्चर है वह 90 mm का अपर्चर है एक्यू मांट में यह टेलिस्कोब आता है फोकल लेंद जो है इसकी वह 1000 mm है काफी पावरफुल टेलिस्कोब है य तो सिंपल सा यहां पर टी त्रीट दे रखा है यहां पर इस प्रिकार से यह जो टीरिंग है वह आप में लगाएंगे और लगाने के बाद यह पोजिशन जो है वह यहां पर आपका डीएसलर कनेक्ट हो जाएगा तो आप आश्ट्रो फोटोग्राफी यहां से कर सकते हैं आपको एक टीरिंग पर्चेस करना है जो कि आपको हमारे पास मिल जाएगा और आपको कहीं लोकल मार्केट में नहीं मिलता है तो ठीक है दोस्तो इसके लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं काफी अच्छा टैलिस्कोप है जो से कि मैंने बताया आश्ट्रो फोटोग्राफर के लिए बढ़िया है इससे आप डीपी स्काई और प्लैनेट्स भी कवर कर सकते हैं अगर आप डार्क स्काई अरिया में है तो आप नेवूला गलेक्सिस वगरा भी कवर कर सकते हैं ठीक है दोस्तो यह सेट अप था इस टैलिसकोप का आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इसी प्रकार के वीडियो हम आपको जल्दे-जल्दे लिखके आते रहेंगे अगर अभी तक आपने हमारा चाहरा सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करें जिससे ऐसी वीडियो के नॉट्फिकेशन आपको मिलती रहे ठीके दोस्तों यहीता आज के इस वीडियो में मिलते हैं सिफ़कर कोई नई वीडियो में तब तक अमना प्यार योही बनाए रहें जैहिंद बाबाए